नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन NAGPUR शहर के उपाध्यक्ष जुल्फिकार अहमद शानू ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और NAGPUR महानगर पालिका के आयुक्त राधाकृष्णन बी को पत्र लिखकर NAGPUR में मुफ्त टीकाकरण अभियान को दिसंबर माह के अंत तक बढ़ने का अनुरोध किया है। अहमद ने कहा कि 30 नवंबर 2021 तक NAGPUR शहर में कोरोना का पहला टीका मुफ्त में लगाया गया है। इसके चलते अब तक 80 से 90 प्रतिशत नागरिक टीके का पहला डोज ले चुके हैं, लेकिन अब भी 10 से 12 प्रतिशत लोगों ने पहला डोज नहीं लिया है। इसलिए शानू ने राज्य सरकार और मनपा प्रशासन से टीकाकरण अभियान को दिसंबर महीने तक शुरू रखने की मांग की है। उन्होंने उम्मीद जताई कि इससे एक महीने में अधिकतम नागरिक वैक्सीनेट हो जाएंगे और 100% टीकाकरण के लक्ष्य तक पहुंचना मुमकिन होगा। NAGPUR महानगर पालिका के स्कूलों में पढ़ने वाले कई छात्रों और छात्राओं के लिए आधुनिक शिक्षा प्राप्त करने की राह में कंप्यूटर की उपलब्धता कठिन थी, लेकिन अब NAGPUR मनपा के स्कूल में आधुनिक तकनीकी शिक्षा प्राप्त करने आने वाले गरीब जरूरतमंद छात्रों का सपना साकार होने वाला है। अल्केम कंपनी द्वारा एसीआर निधि के तहत और सह्याद्री फाउंडेशन के सहयोग से NAGPUR महानगर पालिका को एक बस उपलब्ध कराई गई है, जिसमें छात्रों को कंप्यूटर शिक्षा प्रदान की जा रही है। गुरुवार को इस बस का मनपा अपर आयुक्त दीपक कुमार मीणा, अल्केम कंपनी के प्रबंध निदेशक अय्यर श्रीनिवासन एवं मनपा शिक्षा अधिकारी प्रीति मिश्रीकोटकर द्वारा उद्घाटन किया गया। उद्घाटन समारोह मकर धोकड़ा स्थित मनपा के हिंदी उच्च प्राथमिक विद्यालय में आयोजित किया गया। इस अवसर पर मनपा के सहायक आयुक्त प्रकाश वराडे, एल्केम के प्रेसिडेंट चंद्रशेखर शेगांवकर, एल्केम के NAGPUR प्लांट हेड दुष्यंत पाठक, विजय, सह्याद्री के अध्यक्ष क्षीरसागर आदि मान्यवर उपस्थित थे। गणमान्य व्यक्तियों ने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम की शुरुआत की। विद्यालय की छात्राओं ने स्वागत गान प्रस्तुत किया। एल्केम कंपनी द्वारा सह्याद्री फाउंडेशन को सौंपी गई अत्याधुनिक बस में 18 सीटों पर laptop, projector, AC, first aid kit उपलब्ध कराई गई है। केंद्र और राज्य सरकारों ने कोविड के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के प्रकोप के संबंध में हाल ही में चेतावनी और विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए हैं। तदनुसार संभागीय आयुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा ने सरकारी मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल, इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल और अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान में ऑक्सीजन उत्पादन के लिए स्थापित परियोजनाओं को शुरू करने के लिए तत्काल कार्रवाई करने का निर्देश दिया। कोविड 19 के मद्देनजर स्वास्थ्य सुविधाओं के साथ साथ जिले की वार्षिक योजना में ऑक्सीजन की उपलब्धता के लिए मेयो मेडिकल में 2 पीएसए संयंत्र और एम्स में 4 उपकरण शामिल हैं। ऑक्सीजन प्लांट शुरू करने में आ रही दिक्कतों के संबंध में संभागायुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा एवं कलेक्टर आर विमला ने संबंधित स्थानों का दौरा कर निरीक्षण किया। उन्होंने अधूरे कार्यों को अगले 10 दिनों में पूरा करने का भी आदेश दिया। मेयो में 2 ऑक्सीजन पीएसए संयंत्र स्थापित किए जा रहे हैं। आवश्यक विद्युत फिक्सचर और शेड लगाने का काम जारी है। संभागायुक्त ने इन कार्यों को अविलंब पूर्ण करने के निर्देश दिए। ऑक्सीजन उत्पादन के लिए चिकित्सा विभाग द्वारा निश्चित प्रक्रिया निर्धारित की गई है। इसी के तहत उन्होंने साप्ताहिक ऑक्सीजन ऑडिट कराने के निर्देश दिए हैं।
प्रधानमंत्री गतिशक्ति योजना के तहत राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के राजमार्गों को मंजूरी मिली है। ये बताते हुए केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने लोकसभा में प्रश्नकाल के दौरान एक प्रश्न के उत्तर में जानकारी दी कि गति शक्ति योजना के तहत एक लाख छियासी हजार किलोमीटर राजमार्ग का लक्ष्य अब बढ़ाकर दो लाख किलोमीटर कर दिया गया है। गडकरी ने बताया कि गति शक्ति योजना के अंतर्गत नए राजमार्गों के निर्माण को भी मंजूरी दे दी गई है। गति शक्ति योजना को माल ढुलाई के लिहाज से भी जोड़ा गया है। परिवहन की लागत को कम करने के लिए विभिन्न परियोजनाओं को लागू किया जाएगा। परिवहन में लगने वाले भारी खर्च को कम करने के प्रयास किए जा रहे हैं। उत्तराखंड, उत्तर पूर्वी भारत और कश्मीर में भी हाईवे निर्माण का काम जोरों पर है। पूर्वोत्तर भारत में दो लाख करोड़ रुपए और कश्मीर में एक लाख करोड़ रुपए की योजनाओं के अंतर्गत कार्य जारी है। ये सभी राजमार्ग यूरोपीय राजमार्गों के दर्जे के होंगे। जुनी मंगलवारी गुजरी चौक स्थित मंदिर से विट्ठल रुक्मिणी पालकी निकाली गई। इसमें भजन मंडल व भाविक भक्तगण उपस्थित थे। ये पालकी समारोह गुजरी चौक से गुजरते हुए लाल स्कूल मट्टीपुरा, पाटिलवाड़ा, सीए रोड, दारोडकर चौक, आयोजित मंदिर, लकड़ी पुल, ढेवरपुरा होते हुए वापस गुजरी चौक मंदिर पर पहुंची। यहाँ पालकी समारोह का समापन हुआ। समापन के पश्चात श्रद्धालुओं में चना प्रसाद का वितरण किया गया। इस अवसर पर समाजसेवी विनोद इंगले, प्रेमलाल भांदक्कर, शालिकराम पौनीकर, शांता पौनीकर, लीला वाकोड़ीकर, बेबी पौनीकर, सोनू केलवतकर, सुरेश पौनीकर, सुखदेव पौनीकर, वसंत कुंभारे, वैभव चांदेकर आदि उपस्थित थे। महावीर इंटरनेशनल समाज सेवा में एक अग्रणी स्वयंसेवी संस्था है जिसने हर जगह अहिंसा, सत्य, साथी भावना और भाईचारे के दर्शन और शिक्षा को बढ़ावा देने का कार्य किया है। महावीर इंटरनेशनल NAGPUR द्वारा रोटरी क्लब पूना डाउनटाउन के सहयोग से अमेरिका में बने मैकेनिकल कृत्रिम हाथ निशुल्क और बिना किसी ऑपरेशन के NAGPUR के एमएलए हॉस्टल में लगाए जाएंगे। महावीर इंटरनेशनल NAGPUR की अध्यक्षा अर्चना जवेरी व सचिव विपुल कोठारी ने बताया कि ये हाथ दुनिया के 80 देशों में लगभग सत्तर हजार लोगों को लगाया जा चुका है। ऐसे लोग जिनका हाथ कोहनी से लगभग चार इंच तक है, ये हाथ लगाने का लाभ ले सकते हैं। इस हाथ के जरिए लाभार्थी खाना बनाना, लिखना, खेतीबाड़ी करना, मोटर बाइक चलाना आदि कार्य कर सकते हैं। ऐसे व्यक्ति जिनका इस हाथ से लाभ हो सकता है, वे अपने कटे हाथ का फोटो, नाम और पता इस स्वयंसेवी संस्था के पदाधिकारियों को व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं। संस्था के डायरेक्टर अतुल कोटेचा ने बताया कि संस्था की ओर से पिछले अनेक वर्षों से जयपुर फुट लगाकर आम जनता को लाभ पहुंचाया गया। पत्र परिषद में अर्चना जवेरी, विपुल कोठारी, अतुल कोटेचा, वंदना खेमुका, बबीता पारेख, महेश सोनी उपस्थित थे। शहर के सभी पात्र नागरिकों को कोरोना के संभावित लहर के मद्देनजर टीका लगाने के लिए NAGPUR महानगर पालिका प्रशासन द्वारा हर घर दस्तक नामक एक विशेष अभियान चलाया जा रहा है। प्रत्येक शहरवासी को टीकाकरण कराने के लिए मनपा द्वारा 150 से अधिक टीकाकरण केंद्र स्थापित किए गए हैं। इसके अलावा केंद्र और राज्य सरकारों के स्वास्थ्य विभाग द्वारा चलाए जा रहे विशेष अभियान हर घर दस्तक को पूरी शिद्दत के साथ चलाया गया है। इस अभियान को शहरवासियों ने जबरदस्त प्रतिसाद दिया है। नवंबर महीने में इस अभियान के माध्यम से चार लाख छियानवे हजार नागरिकों को टीके के दोनों डोज दिए गए हैं।
मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने इसके लिए Nagpur के सभी नागरिकों को बधाई दी है। कोरोना महामारी के संकट के समय में मास्क, सामाजिक दूरी, सैनिटाइजर का उपयोग और हाथ धोने जैसे नियमों का पालन करने सहित टीका लगवाना भी अत्यंत आवश्यक है। Nagpur के लोगों को कोरोना के संभावित लहर से बचाने के लिए मनपा द्वारा टीकाकरण पर विशेष जोर दिया जा रहा है। शहर के हर जोन में वार्ड स्तर पर टीकाकरण केंद्र शुरू किए गए हैं। जो नागरिक टीकाकरण केंद्र पर नहीं जा सकते, उनके लिए हर घर दस्तक अभियान के जरिए विशेष इंतजाम किए जा रहे हैं। हाल ही में जरीपटका स्थित एक कपड़ों की दुकान में भीषण आग लगी। इस परिस्थिति में घटना की रात को ही पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा ने फायर ब्रिगेड के अधिकारियों को फोन कर तुरंत गाड़ियां बुलाई तथा क्रेन वाली गाड़ी भी बुलाई। ये कदम उठाने से आग को काबू किया जा सका। नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स के विदर्भ अध्यक्ष अश्विन मेहाड़िया, पूर्व स्थायी अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा व एनवीसीसी के अर्जुन आहूजा ने भी घटनास्थल पर पहुंचकर जानकारी प्राप्त की। इस अवसर पर दुकानदार संघ के अध्यक्ष ठाकुर जेठवानी, घनश्याम गोधानी, दौलत कुंगवानी, शंकर भोजवानी, टिंकू मलिक, अनिल माखीजानी, कमल भोजवानी, लीला राम वासवानी, उमेश अलवानी, अनिल आडवाणी, अनिल जेठवानी, हितेश भोजवानी, कमल चावला आदि उपस्थित थे। भास्कर सुमन द्वारा लिखित किताब की बिक्री व ऑनलाइन उपलब्धता पर पाबंदी लगाने की मांग पत्र परिषद में सामाजिक कार्यकर्ता राजेश डी ने की है। उन्होंने कहा कि भास्कर सुमन द्वारा लिखित पुस्तक में देश के प्रधानमंत्री के साथ ही अन्य नेताओं पर भी टिप्पणी की गई है, जो इन गणमान्य नेताओं का घोर अपमान है। साथ ही ऐसे साहित्य से जो लोग देश के हित में काम कर रहे हैं, उनका मनोबल भी कम होता है। इसलिए किताब पर पाबंदी लगाकर देश के नेताओं का सम्मान करने की अपील पत्र परिषद में राजेश डी व स्वप्निल घरडे ने की। श्री दिगंबर जैन महासमिति पुलक मंच परिवार, लॉयंस क्लब Nagpur साउथ एवं महाराष्ट्र प्रदेश महिला कांग्रेस द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित निःशुल्क स्वास्थ्य जांच शिविर आयोजित किया गया। डॉक्टर ऋचा राजकुमार जैन की अध्यक्षता में शिविर का संचालन हुआ। इस शिविर में प्लाटिना हार्ट हॉस्पिटल के डॉक्टर प्रमोद मुंदड़ा एवं उनकी टीम द्वारा निःशुल्क ब्लड प्रेशर, ब्लड शुगर एवं जरूरतमंद लोगों की ईसीजी करवाई गई, जिसमें काफी मरीजों के ब्लड शुगर और डायबिटीज का निदान हुआ। आगे वे अपना ट्रीटमेंट करके अपने जीवन को सुरक्षित रख सकते हैं। इसी तरह सारक्ष नेत्रालय द्वारा मरीजों का नेत्र जांच भी किया गया। कुछ लोग कैटरेक्ट के मरीज पाए गए, उनको भी हॉस्पिटल द्वारा विशेष छूट देने की पर्ची दी गई। इसी के साथ doctor Rupali Thot dental plus dental clinic द्वारा पेशेंट का दांतों का चेकअप किया गया। इसी के साथ सरकारी मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल द्वारा रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें लगभग पंद्रह लोगों ने रक्तदान किया। इस अवसर पर प्रमुख अतिथि के तौर पर महापौर दयाशंकर तिवारी, विधायक विकास कुंभारे एवं विधायक कृष्णा खोपड़े उपस्थित थे। साथ ही doctor Pramod Mundada Lions Club Nagpur South से डॉक्टर अनुपमा गुप्ता, डॉक्टर प्रवीण गुप्ता एवं महिला शहर कांग्रेस के पदाधिकारीगण भी उपस्थित थे।
भगवान गौतम बुद्ध के जन्म, साधना, महापरिनिर्वाण और उनके जीवन से जुड़े सभी नगरों को राजमार्ग से जोड़ा जा रहा है। इस योजना के तहत बीस हजार करोड़ रुपए के राजमार्गों का निर्माण किया जा रहा है। बोधगया, रांची, नालंदा, बिहार शरीफ को जोड़ने वाले चार लेन हाईवे पर कार्य जारी है। बख्तियारपुर पटना में बुद्ध सर्किट के तहत राजमार्ग का काम भी चल रहा है। हाल ही में कुशीनगर और वाराणसी में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे स्थापित किए जा रहे हैं। इसके अलावा इस निर्वाचन क्षेत्र में सांसदों द्वारा की गई मांगों को सर्वोच्च प्राथमिकता के साथ पूरा किया जाएगा। इंडोनेशिया, जापान, मलेशिया, चीन आदि से आने वाले तीर्थयात्रियों के लिए भी हाईवे निर्माण का काम अतिशीघ्र पूरा करने का प्रयास किया जा रहा है। इस आशय के विचार केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने हाल ही में पत्रकारों से बातचीत करते हुए व्यक्त किए। पिछले दिनों जयस्तंभ चौक में आयोजित महिलाओं को कपड़ा वितरण कार्यक्रम में विभिन्न पार्टियों का दामन छोड़कर कई युवाओं ने राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का दामन थाम लिया। राकांपा शहर अध्यक्ष शोएब असद के नेतृत्व में सैकड़ों युवाओं ने विधायक प्रकाश गजभिये, जिलाध्यक्ष शिवराज बाबा गुजर, अल्पसंख्यक राष्ट्रीय महासचिव नौशाद सिद्दीकी, नगर परिषद पूर्व उपाध्यक्ष मुजफ्फर सईद अफरोज की मौजूदगी में राकांपा पार्टी में शामिल हो गए। शहर अध्यक्ष शोएब असद के अनुसार इसका फायदा आने वाले नगर परिषद व ग्राम पंचायत चुनाव में राकांपा को मिल सकता है। ज्ञात हो कि लॉकडाउन के दौरान गरीबों के लिए मसीहा बने राकांपा शहर अध्यक्ष शोएब असद लगातार जरूरतमंदों की मदद कर रहे हैं। शोएब असद की दरियादिली का इस वक्त हर कोई कायल है। खास बात तो ये है कि शोएब असद ने मदद मांगने वालों की लिस्ट में केवल शहरी ही नहीं, ग्रामीण जरूरतमंदों को भी शामिल किया है। शोएब असद की पूरी कोशिश है कि वो लोगों की हर संभव मदद कर सके। इसी अंदाज को मद्देनजर रखते हुए इस क्षेत्र के युवाओं से लेकर बुजुर्गों तक में शोएब असद चहेते बने हुए हैं। श्री भारतवर्षीय दिगंबर जैन महासभा संयुक्त केंद्रीय प्रबंध कार्यकारिणी की सभा हाल ही में संपन्न हुई, जिसमें देश भर से पदाधिकारी एवं प्रतिनिधिगण उपस्थित थे। कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए गजराज गंगवाल ने महासभा के आगामी वर्ष के कार्यों की रूपरेखा बनाई। जैन तीर्थ, साधु संत, शिक्षा, गरीबी आदि विषयों पर प्रकाश डाला गया। कोरोना महामारी के दौरान समाज के लिए जैन समुदाय द्वारा किए गए कार्यों पर विचार व्यक्त किए गए। इस अवसर पर राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सुमत लल्ला जैन ने समाज सदस्यों द्वारा दी गई सामाजिक, धार्मिक, राजनैतिक सेवाएं एवं कोरोना महामारी के समय किए गए कार्यों की सराहना की। गजराज गंगवाल, महामंत्री प्रकाश बड़जात्या ने लल्ला को शॉल, श्रीफल, माला आदि देकर सम्मानित किया। सभा में एम के जैन, रमेश तिजारिया, प्रकाश मोदी, विकास मेहता, हसमुख गांधी, महिपाल पहाड़िया, पवन गोथा, सुमित जैन, युवा महासभा विवेक वेनाड़ा आगरा, संदीप जैन, ज्ञानचंद जैन, कमल जैन, महिला महासभा रजनी जैन जैसे देश के कई पदाधिकारी उपस्थित थे।
महाड़ रायगढ़ जिले में हाल ही में आयोजित सब जूनियर बॉक्सिंग चैंपियनशिप में Nagpur की दो बहनों ने स्वर्ण और रजत पदक जीता। निदा अंजुम अहमद ने स्वर्ण पदक जीता, जबकि नाहिद अंजुम अहमद ने रजत पदक जीता। खिलाड़ियों का मार्गदर्शन कोच गणेश पुरोहित और योगेश मिश्रा ने किया। निदा और नाहिद सेंट विसेंट पलौटी स्कूल में नौवीं कक्षा की छात्राएं हैं। पिछले एक साल से वे मानकापुर स्थित क्रीड़ा संकुल में कोच गणेश पुरोहित के मार्गदर्शन में कड़ा प्रशिक्षण ले रही है। महाड़ में हाल ही में आयोजित किए गए बॉक्सिंग चैंपियनशिप में Nagpur से तकरीबन 26 खिलाड़ी शामिल हुए। इनमें से छह खिलाड़ियों ने कांस्य पदक जीता। Nagpur में जय विदर्भ पार्टी ने पृथक विदर्भ राज्य की मांग करते हुए आंदोलन किया। इस दौरान विदर्भवादी नेताओं ने केंद्र सरकार का पुतला जलाया और जमकर केंद्र सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय के विदर्भ के बयान को लेकर Nagpur में जय विदर्भ पार्टी के कार्यकर्ताओं का केंद्र पर जमकर गुस्सा फूटा। उन्होंने केंद्र सरकार के खिलाफ आंदोलन कर केंद्र सरकार का पुतला जलाकर जमकर नारेबाजी की। बता दें कि नित्यानंद ने कहा था कि अलग विदर्भ राज्य के लिए कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है। जय विदर्भ पार्टी के अध्यक्ष अरुण केदार ने कहा कि नित्यानंद राय का बयान मूर्खतापूर्ण है। देश में कई अलग राज्य बने, धारा 370 निकाल दिया गया, लद्दाख बनाया, कृषि कानून तक वापस ले लिया गया, फिर अलग विदर्भ की मांग को ही क्यों ठुकरा दिया जाता है। पहले केंद्र सरकार के कानों तक बात पहुंचाने के लिए हम दिल्ली जाएंगे, इस आशय के विचार केदार ने व्यक्त किए। सड़क किनारे स्थित स्कूली विद्यार्थियों को स्कूलों में आवागमन हेतु वाहन चलाने के नियमों और अन्य ट्रैफिक नियमों की जानकारी दी गई। गुरुवार को पुलिस विभाग ने भिवापुर स्थित विद्यालयों में यातायात के नियमों के बारे में विस्तृत जानकारी दी। आजादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर आयोजित इस समारोह में भिवापुर पुलिस के एपीआई शरद भस्मे उपस्थित हुए। इस अवसर पर विद्यालय के 130 विद्यार्थियों के समक्ष यातायात नियमों का पालन करने व सुरक्षा बरतने की शिक्षा दी गई। 2005 से पुराने पेंशन को समाप्त कर दिया गया है। सरकार ने 2005 के बाद आंशिक पेंशन लागू की है। सेवानिवृत्त कर्मचारियों के साथ ये बहुत बड़ा अन्याय हो रहा है। पेंशन भोगियों को अपने अधिकारों के लिए संघर्ष करना चाहिए। Maharashtra state old pension rights association की बैठक बुधवार 1 दिसंबर को बनारसी दास रुइया हाई स्कूल और जूनियर कॉलेज काटोल में आयोजित की गई थी। प्राचार्य संध्या तिवारी बैठक की अध्यक्षता करते हुए बोल रही थी। सचिव प्रोफेसर विजय कोलेकर ने कहा कि एसोसिएशन के महाराष्ट्र अध्यक्ष शिवराम धोती ने कई बार सरकारी अदालत में मुद्दे उठाए हैं, लेकिन अब संघर्ष के अलावा कोई विकल्प नहीं है। Maharashtra state old pension rights association सहविचार सभा उप प्रधानाचार्य मेजर विजय राठी, अंजलि प्रधान, प्रशांत सगने, आशा शेंडे, अजय खड़से, राधा चौहान आदि शिक्षक और कर्मचारीगण उपस्थित थे। अतिथियों का स्वागत नरेंद्र चौहान ने किया। कार्यक्रम का संचालन अमोल जवांजल ने किया एवं आभार सुनील देव ने माना।
रामटेक लोकसभा क्षेत्र के सांसद कृपाल तुमाने ने लोकसभा अध्यक्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से एवं महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी महासचिव व जिला परिषद पूर्व अध्यक्ष सुरेश भोयर ने भारतीय कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष व सांसद सोनिया गांधी, सांसद राहुल गांधी, पूर्व विदेश मंत्री सलमान खुर्शीद से अलग अलग प्रेषित पत्रों से मांग की है कि सरकार वर्तमान शीतकालीन सत्र में नया छावनी विधेयक 2021 प्रस्तुत करने जा रही है, जिसमें नए छावनी विधेयक 2021 में बदलाव कर सुमित बोस कमेटी की सिफारिशों व छावनी निवासियों व उनकी association all cantonment citizen of India welfare association के सुझावों को सम्मिलित किया जाए। सांसद कृपाल तुमाने एवं जिला परिषद के पूर्व अध्यक्ष सुरेश भोयर ने बताया कि कामठी छावनी निवासियों के अनुसार सुमित बोस कमेटी की सिफारिशों को इस विधेयक में शामिल नहीं किया गया है और इस विधेयक को जांच के लिए सिलेक्ट कमेटी और रक्षा संबंधी स्थायी समिति के समक्ष भी नहीं रखा गया। अतः इस विषय को संसद तक पहुंचाना अत्यंत आवश्यक है। आने वाले दो से तीन माह में से कामठी नगर परिषद की कालावधि समाप्त होने वाली है। इन बातों को ध्यान में रखते हुए प्रभाग रचना का काम चुनाव पूर्व कर लिया गया। सार्वजनिक चुनाव के मद्देनजर चुनाव आयोग द्वारा दिए गए निर्देश पर 30 नवंबर को ही प्रभाग रचना का प्रारूप प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि थी, जिसके तहत कामठी नगर परिषद प्रशासन ने प्रभाग रचना गोपनीय प्रारूप चुनाव विभाग को भेजा है। 16 प्रभाग की जगह एक प्रभाग की बढ़ोतरी की गई है। कुल 17 प्रभाग होने की संभावना व्यक्त की जा रही है, जिससे अब नगर परिषद में अब चौंतीस सदस्य होंगे। इसमें 50 प्रतिशत महिलाओं के लिए आरक्षण किए जाने पर 17 महिला सदस्य होंगी। सरकार ने 1 अक्टूबर 2021 को जारी किए आदेश के अनुसार महाराष्ट्र नगर परिषद, नगर पंचायत, औद्योगिक नगरी अधिनियम 1965 के अनुसार नगर परिषद में एक सदस्यीय प्रभाग पद्धति के अलावा बहुसदस्यीय प्रभाग पद्धति लागू की है। इसके अनुसार दो सदस्य के प्रभाग किए जाने की संभावना है। उक्त प्रभाग भौगोलिक परिस्थिति को ध्यान में रखकर निश्चित किया गया। जनगणना कार्यालय से जारी 2011 की जनसंख्या को ध्यान में रखकर प्रभाग रचना तैयार की गई। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल, गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल, पांच पौली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।